न बादाम, न अखरोट, न काजू। चालीस के बाद हद से ज़्यादा फायदेमंद हैं ये बीज। खसखस के बीज भीगने के बाद बेहद ताकतवर बन जाते हैं। यह बुढ़ापे में आने वाली कमज़ोरी और थकान को जड़ से मिटा देते हैं।
Hello
Friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ poppy seeds के बारे में। poppy seeds, इनको खसखस भी कहा जाता है। कई सारे पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। इसमें मौजूद omega six fatty acids, calcium, magnesium और फाइबर हमें कई तरह से लाभ पहुंचाते हैं। अगर आप अभी तक खसखस के चमत्कारिक गुणों के अनजान हैं तो आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं ये हमारी हेल्थ के लिए। चालीस की उम्र के बाद शरीर में कई सारे बदलाव आने लगते हैं, जिस वजह से स्वास्थ्य के लिहाज से इसे बेहद महत्वपूर्ण पड़ाव माना जाता है। ऐसे वक्त में आपको उन्हीं चीज़ों का सेवन करना चाहिए जो बॉडी की ज़रूरतें पूरी कर सकें। इस उम्र में खसखस के बीज खाना बादाम और अखरोट से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कई जगह पर इसका हलवा बना करके खाना पसंद किया जाता है और इसको ग्रेवी में भी यूज़ करते हैं। अब बात कर लेते हैं खसखस में क्या पाया जाता है। खसखस के बीज में omega six fatty acids, protein, fibre का बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है। इसके अलावा इसमें विभिन्न phytochemicals, vitamin B, thiamine, calcium और मैंगनीज भी होता है। इसलिए खसखस को एक उच्च पोषण वाला आहार माना जाता है। खसखस नींद से जुड़ी समस्याओं में राहत देता है क्योंकि इसके सेवन से नींद आसानी से आती है। अब बात कर लेते हैं खसखस में कौन-कौन से विटामिन्स होते हैं। यूएसडीए के अनुसार खसखस के अंदर कैल्शियम के साथ fibre, protein, iron, magnesium, phosphorus, potassium, zinc, copper, selenium, vitamin E आदि कई सारे पोषक तत्व होते हैं जो शरीर को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप समझ सकते हैं कि कितना फ़ायदेमंद होता है ये poppy seeds हमारी हेल्थ के लिए, जिसमें बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही आवश्यक माने जाते हैं। तो इसका उपयोग हमें चालीस की उम्र के बाद ज़रूर करना चाहिए। नंबर वन, हम बात करेंगे बुढ़ापे के दर्द का रामबाण इलाज है poppy seeds यानी कि खसखस के बीज। चालीस की उम्र के बाद लोगों को कभी भी हड्डियों या मांसपेशियों में दर्द हो सकता है। भीगे हुए खसखस के बीज खाकर इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। एक शोध के मुताबिक इसके मॉर्फाइन, कोडाइन और थबाइन जैसे पेन रिलीविंग कंपाउंड दर्द से राहत देते हैं। यह फ़ायदा कोई और ड्राई फ्रूट्स नहीं देता है। नंबर टू, दौड़ने लगेगी पेट की चक्की। मैंगनीज़ की वजह से ये Digestive System के कई सारे एंजाइम को एक्टिवेट हो जाते हैं जो मेटाबॉलिज्म और केमिकल प्रोसेस को बढ़ाने में मदद करते हैं।
इसकी वजह से cholesterol, carbohydrate, protein, amino acid, choline, thiamine, vitamin का अवशोषण बेहतर तरीके से होता है। नंबर थ्री, खुल जाएंगी दिमाग की नसें। खसखस के बीज उम्र के साथ दिमाग को कमज़ोर नहीं होने देते। इनमें दिमाग का कामकाज बढ़ाने वाले खास गुण होते हैं, जिन्हें एंटीऑक्सीडेंट्स कहा जाता है। ये याददाश्त कमज़ोर करने वाले फ्री रेडिकल्स का नाश करते हैं। नंबर फोर, चालीस की उम्र की महिलाओं के लिए बहुत ही बढ़िया माना जाता है खसखस। उम्र बढ़ने पर महिलाओं में थायराइड का खतरा बढ़ जाता है। खसखस के बीज इन एंजाइम का उत्पादन बढ़ाकर शरीर का फंक्शन ठीक करते हैं। थायराइड की वजह थायरॉक्सिन हार्मोन को इसकी मदद से संतुलित किया जा सकता है। नंबर फाइव, नींद में सुधार। फोर्टी की उम्र के बाद नींद की समस्या से परेशान लोग खसखस का इस्तेमाल कर सकते हैं। दरअसल इससे जुड़े एक शोध में जिक्र मिलता है कि खसखस का इस्तेमाल अनिद्रा की समस्या के लिए सदियों से किया जाता है। नंबर सिक्स, बढ़ती है रोग प्रतिरोधक क्षमता। फोर्टी की उम्र के बाद रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए हमें खसखस के बीजों का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। खसखस में जिंक और आयरन आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने का काम कर सकती है। आयरन शरीर में ऑक्सीजन ले जाने और प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार करने में मदद करता है। वहीं जिंक नई कोशिकाओं की वृद्धि और विकास में भूमिका निभाता है। नंबर सेवन, हृदय स्वास्थ्य यानी हार्ट के लिए हमें खसखस के बीजों का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। खसखस डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है, जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम कर हृदय को हानि पहुंचाने से बचाता है। एक अध्ययन के अनुसार खाद्य पदार्थों में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा खसखस तेल के साथ कम की जा सकती है। इससे यह साबित होता है कि पॉपी तेल को आहार में शामिल कर हृदय को स्वस्थ रखा जा सकता है। इसके अलावा खसखस में मौजूद ओमेगा सिक्स फैटी एसिड्स भी हृदय रोग से बचाव कर सकते हैं। नंबर एट, दृष्टि में सुधार। खसखस जिंक का बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है। एक अध्ययन के अनुसार उम्र बढ़ने के साथ साथ होने वाले मैक्युलर डिजनरेशन यानी कि नेत्र रोग के जोखिम को जिंक कम कर सकता है। इसीलिए जिंक के सोर्स के रूप में खसखस को एक आहार के रूप में ज़रूर शामिल करना चाहिए। नंबर नाइन, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़। कब्ज जैसी पेट संबंधी दिक्कतों को दूर करने के लिए भी खसखस का सेवन किया जा सकता है। खसखस फाइबर में समृद्ध होता है और फाइबर पाचन तंत्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व माना जाता है। फाइबर स्टूल को मुलायम बना मल त्याग में मदद करता है। नंबर टेन, कैंसर से रोकथाम। एक रिपोर्ट के अनुसार खसखस कार्सिनोजेन डिटॉक्सीफाइंग एंजाइम की गतिविधि को 78 प्रतिशत तक बढ़ा सकता है, जिसे ग्लूटाथियोन एस ट्रांसफरेज कहा जाता है। खसखस की यह गतिविधि कैंसर से रोकथाम का कार्य कर सकती है।
एक रिपोर्ट के अनुसार खसखस को कैंसर की पारंपरिक दवा के रूप में भी जाना गया है। रिपोर्ट बताती है कि खसखस को त्वचा, पेट, गर्भाशय व योनि के कैंसर जैसी स्थितियों के लिए कारगर दवा के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर इलेवन, मधुमेह। मधुमेह से पीड़ित लोग खसखस का सेवन कर सकते हैं। यह फाइबर से समृद्ध होता है, जो टाइप टू डायबिटीज़ पर प्रभावी रूप से काम कर सकता है। हालांकि इस पर अभी एक शोध की आवश्यकता है। खसखस मैग्नीशियम से भी समृद्ध होता है। एक रिपोर्ट के अनुसार मैग्नीशियम की कमी से मधुमेह बढ़ने का खतरा बढ़ सकता है। अध्ययन बताते हैं कि मैग्नीशियम की खुराक लेने से उन लोगों को मदद मिलती है जिन्हें मधुमेह है या जिन्हें इसका खतरा है। नंबर ट्वेल्व, त्वचा को करता है साफ। त्वचा को साफ करने के लिए भी खसखस का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लिए आप खसखस के बीजों का स्क्रब इस्तेमाल में ला सकते हैं। कैसे करें इस्तेमाल? दो चम्मच खसखस के बीजों को चार चम्मच दही में अच्छी तरह मिला लें। अब इस मिश्रण को चेहरे और गर्दन पर धीरे-धीरे रगड़ें। लगभग 10 मिनट तक स्क्रबिंग करें और बाद में ठंडे पानी से चेहरे को साफ कर लें। एक्सपर्ट सलाह देते हैं कि कई सारे डाइटिशियन शरीर में जमा बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए खसखस खाने की सलाह देते हैं। रोज़ाना खसखस खाने के लिए इसकी बेहद सीमित मात्रा ही इस्तेमाल में लानी चाहिए। कोलेस्ट्रॉल कम होने से हार्ट डिसीज़ का खतरा भी कम होता है। खसखस काफ़ी यूज़फुल सीड्स हैं, जिसे कई तरह से इस्तेमाल किया जाता है। डेजर्ट से लेकर ग्रेवी को गाढ़ा और क्रीमी बनाने के लिए अधिकतर लोग खसखस यानी कि पोस्ता दाना इस्तेमाल करते हैं। पोस्ता का दाना केवल स्वाद ही नहीं बढ़ाता, बल्कि ये सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चालीस की उम्र को बुढ़ापे की शुरुआत माना जाता है। इस वक्त मैंगनीज़ की कमी का खतरा बढ़ जाता है, जिससे हड्डियाँ, दिमाग, जोड़, पाचन तंत्र कमज़ोरी महसूस कर सकते हैं। इस सभी कमज़ोरियों को दूर करने के लिए खसखस को पानी में भिगोकर खाना चाहिए। इस नुस्खे को सुबह खाली पेट ज़्यादा तगड़ा माना जाता है। अब बात कर लेते हैं खसखस को कितनी मात्रा में खाना चाहिए। खसखस में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जिसकी वजह से रोज़ाना खाने से दांत और हड्डियों की कमज़ोरी ख़त्म होती है। रोज़ाना केवल तीन चम्मच खसखस खाने से शरीर में दिन भर में कैल्शियम की ज़रूरत पूरी हो जाती है। I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक Unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ तो आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.